सहारनपुर के रेलवे ग्राउंड पर पहुंची पूनम पंडित ने कहा कि सहारनपुर में वह पहली बार पहुंची हैं उन्होंने कहा कि उन्हें बहुत सी चीजे देखने को मिली जो पहले देखने को मिलती थी लेकिन यहां पर आज देखा कि रामलीला का आयोजन सरदार इशाई हिंदू पार्सी ने मिलकर किया है यह त्योहार सत्य की असत्य पर जीत का प्रतीक है वहीं रामलीला का आयोजक सरदार निक्कू सिंग ने कहा कि बुल्डोजर भी सत्यका प्रतीक है जिस तरीके से राम ने रावड के अहिंकार का नास किया था उसी तरीके से बुल्डोजर भी अहिंकार को तोड रहा है इसलिए उन्होंने आज रावड की सवारी बुल्डोजर को सबसे पहली तो मैं एक बात बता दू यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीजे देखने को मिली जो कभी बहुत पहले मिलती थी आज कल आपको पते हैं तोड़ने की बाते की जाती हैं आज जगा लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारे भारत के बाईचार को ब्रक्रा रखते हैं इसमें मुझफर भाई हैं और एक लच्छमन का रोल प्ले करने वाला एक इसाई परिवास से एक बच्चा है तो यह एक हमारे भारत के भाई चारे एकता को बरकरार करकने के लिए सम्मान सौभी मान को बचाने के लिए जो मंच पर इस पर खुबसूरती मिली सनातन धरम का मंच सज होता है आज हमने बुल्डोजर पर रावन को शोबा यात्रा में चलाया तो यह संदेज देने का परियास किया कि आप अपना एंकार त्याग दीजिए वरना अंत निश्चित है हमें समाज में इस बात का संदेज देना है कि हमें एंकार से नहीं जीना है हमें समाज हित में क देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर